नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राहुल और IAS PCS Pathshala में सभी का स्वागत है। दोस्तों, ये UPPCS के टॉपिक्स की सीरीज़ चल रही है। मैंने पहले ही काफ़ी टॉपिक क्लियर कर दिया है, आपका GEOGRAPHY, POLITY, SCIENCE, HISTORY, ये सब टॉपिक मैंने पहले कवर कर दिया है। तो इस पर्टिकुलर वीडियो में हम Environment और एग्रीकल्चर की बात करेंगे। इस पर्टिकुलर टॉपिक को लेकर बच्चों में बहुत कंफ्यूजन था और मुझे बहुत से मैसेज आ रहे थे कि इसका कोई ऐसा सोर्स बताइए सर जो कि सटीक हो, जो कि आप इजीली पढ़ सकें और जहां से क्वेश्चन निकलते हो। तो इस वीडियो में हम यही सब चीज़ों की बात करेंगे कि कौन-कौन से एरिया आपको इसमें टारगेट करने चाहिए, आप कौन-कौन से रिसोर्स पढ़ सकते हैं, आप किस टाइप के क्वेश्चन एक्सपेक्ट कर सकते हैं, वो सारी बातें हम इस वीडियो में करेंगे। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। जो इस वीडियो में नए हैं वो मेरे बारे में कुछ जानकारी देख सकते हैं इधर। तो आगे बढ़ते हैं। तो हम इस वीडियो में इन पर्टिकुलर टॉपिक्स को कवर करेंगे। पहला ये है कि इंपॉर्टेंस क्या है Environment और एग्रीकल्चर का आपके, अ, प्रीलिम्स में। दूसरा ये है कि क्वेश्चन कैसे आते हैं, मतलब ये जानना काफ़ी ज़रूरी हो जाता है। अगर से आपको यही नहीं पता होगा कि क्वेश्चन कैसे आते हैं तो आपको कौन सा रिसोर्स रिफर करना ये भी नहीं पता चलेगा। तो पहले हम ये देखेंगे कि क्वेश्चन कैसे आते हैं, इसके बाद जो इंपॉर्टेंट रिसोर्स है उनके बारे में बात करेंगे और फाइनली कौन कौन से इंपॉर्टेंट एरिया हमको फोकस करने हैं हम उसकी बात करेंगे। तो वहाँ सबसे पहला टॉपिक ये है कि इंपॉर्टेंस क्या है आपकी एग्रीकल्चर और Environment का पीटी में। तो अगर आप बात करें तो Environment और एग्रीकल्चर ये दो अलग-अलग टॉपिक नहीं है। मतलब एग्रीकल्चर एज अ टॉपिक बहुत ज़्यादा पूछता नहीं है, आपको कोई सेपरेट एग्रीकल्चर क्वेश्चन नहीं पूछेगा। आपको जो भी क्वेश्चन पूछेगा वो Environment and ecology से पूछेगा, उसमें एग्रीकल्चर के कुछ अंश होते हैं। तो एग्रीकल्चर के लिए आपको कोई अलग से चीज़ पढ़ने की जरूरत नहीं है। आप जो Environment के लिए पढ़ेंगे वो आपका Environment का भी काम करेगा और आपका एग्रीकल्चर का भी काम करेगा। तो अगर ओवरऑल बात की जाए तो आपको पंद्रह से अठारह क्वेश्चन देखने को मिल जाते हैं हर साल। कभी ये बीस भी चले जाते हैं और कभी ये बारह भी रहते हैं। मतलब आप ये कह सकते हैं कि मोटा मोटा इस रेंज में ही रहता है। और Environment में दो टाइप के क्वेश्चन आते हैं। पहला आपका स्टैटिक रहेगा जो कि आप स्टैटिक बुक से पढ़ोगे, और बाकी आपका करंट रहेगा जो कि करंट हैपनिंग चल रही है, कुछ सबमिट हो रहा है, कोई ऐप लॉन्च किया गया। तो बेसिकली ये सब क्वेश्चन जो है वो करंट से रिलेटेड होते हैं। तो आपको स्टैटिक पे भी फोकस करना है और करंट पे भी फोकस करना है Environment में। ये तो हमने जान लिया कि कितने क्वेश्चन आते हैं। अब कैसे क्वेश्चन आते हैं हम यहाँ ये देखने की कोशिश करेंगे। तो मैंने पिछले वर्षों में जो क्वेश्चन आए हैं उनका एग्जाम्पल लेके आपको दिखाने की कोशिश की है कि कैसे क्वेश्चन पूछे गए हैं और आपको तैयारी किन टाइप के क्वेश्चनों की करनी है। तो आप जैसे देख सकते हैं यहाँ एक क्वेश्चन है कि which of the following is secondary pollutant. तो यहाँ चार ऑप्शन दिया है और पूछा है कि सेकेंडरी पॉल्यूटेंट कौन कौन से हैं। ये आप देख सकते हैं क्वेश्चन है कि United Nation Conference on Climate Change C O P twenty one है वो कहाँ हेल्ड हुआ था। तो ये करंट अफेयर का क्वेश्चन है, उस साल सी ओ पी हेल्ड हुआ था तो ये पूछा था कहाँ हेल्ड हुआ है। इसके बाद क्वेश्चन ये देख सकते हैं कि India first national action plan on climate change कब रिलीज हुआ था। तो ऐसे भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि आपको ईयर भी याद रखना पड़ेगा, तो आप यहाँ से ये देख सकते हो। ये क्वेश्चन है कि which among the following is the most stable ecosystem. तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है, तो सबसे स्टेबल इकोसिस्टम क्या है, ऐसे भी क्वेश्चन आए हैं। ये क्वेश्चन ये है आपका, यहाँ पे इंस्टीट्यूट के नाम दिए गए हैं और यहाँ पे लोकेशन दिया गया है और पूछा है कौन सा नॉट करेक्टली मैच्ड है। कभी कभी नॉट करेक्टली मैच्ड पूछता है, कभी कभी मैच करने के लिए पूछता है, तो ऐसे क्वेश्चन भी आते हैं। इसके बाद आप ये देख सकते हैं क्वेश्चन पूछा है कि non renewable source of energy कौन सा है। काफी इजी क्वेश्चन है, तो देख सकते हैं कि बहुत ज्यादा टफ क्वेश्चन नहीं आते हैं। आपका एक बेसिक प्रिपरेशन रहेगा, बेसिक तैयारी रहेगी तो आप इजीली क्वेश्चन को टैकल कर लेंगे। ये क्वेश्चन पूछा है कि कॉन्सेप्ट ऑफ कार्बन क्रेडिट कहाँ से ओरिजिनेट हुआ था। ये करंट अफेयर का क्वेश्चन है कि with reference to the net zero goal for twenty fifty Which of the following statement is correct. तो यहाँ पर दो स्टेटमेंट दिया है और पूछा है कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है यहाँ पे। इसके बाद ये क्वेश्चन है आपका असर्शन और रीजन का। ये बहुत ही फेवरेट टाइप के क्वेश्चन है। आप देखेंगे UPPCS में बहुत क्वेश्चन आपको असर्शन रीजन में मिल जाएंगे, तो इस टाइप के क्वेश्चन की प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी होता है। ये आपका एक करंट अफेयर का क्वेश्चन पूछा गया है कि रामसर साइट कौन सा यूपी में सिचुएटेड नहीं है। यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं। बेसिकली आपको बताना है कि कौन सा रामसर साइट जो है वो यूपी में नहीं है। तो आप देख सकते हैं किस टाइप के क्वेश्चन यहाँ पे आए हैं। तो आपको जब तैयारी करनी होगी, जो भी मैं रिसोर्सेज बताऊंगा तो उसमें इसी टाइप के क्वेश्चन को आपको टारगेट करना, हिट करना है, क्योंकि Environment जो है ना, बहुत लोग इधर उधर भटक जाते हैं, तो ऐसा आपको नहीं करना है। इसीलिए मैंने आपको क्वेश्चन दिखा दिया है। तो I hope अब आपको समझ में आ गया होगा कि आपको क्या पढ़ना है। चलिए ये तो क्लियर होगा कि क्या पढ़ना है, क्वेश्चन कैसे आते हैं। अब हमारा अगला टॉपिक क्या आता है कि कहाँ से पढ़ना है, सोर्सेज क्या क्या है। तो देखिए मैं यहाँ आपको दो सोर्स बताऊंगा। पहला सोर्स आपको करंट अफेयर के लिए बताऊंगा और दूसरा सोर्स आपको स्टैटिक के लिए बताऊंगा। आपको करंट के लिए सिर्फ एक रिसोर्स पढ़ना है, वो है PT 365। PT 365 vision की कुछ दिन में आ जाएगी, आप उसको पढ़िएगा और बहुत ही सेलेक्टेड पढ़िएगा। मैं कोशिश करूंगा कि उसका एक वीडियो ला दूं कि आपको कौन-कौन से टॉपिक को कवर करना है जब वो पीटी आ जाएगी, क्योंकि पूरी पीटी पढ़ने की जरूरत नहीं है, क्योंकि पीटी में बहुत चीज ऐसे लिखे होते हैं ना जो कि UPSC के पर्सपेक्टिव से है, वहां पे एनालिसिस पार्ट होता है। बट आपने क्वेश्चन देखा है कि कुछ कुछ चीजें जो है वो आपके एनालिसिस रहती है, बट मेजोरिटी ऑफ क्वेश्चन जो है आपके वन लाइनर होते हैं, आपको स्टैटिक चीजें पूछ लेंगी, जैसे आपका ईयर कौन सा है, डेट कौन सा है, थीम कौन सा है। तो इसीलिए पीटी में आपको उसी हिसाब से पढ़ना है, आपको UPPCS के हिसाब से मटेरियल एक्सट्रैक्ट करने होंगे। तो आप पीटी 365 Environment की देखेंगे, प्लस जो आप आई डिस्ट्री पढ़ेंगे, आई डिस्ट्री आपका वहां से कंप्लीट हो जाएगा। बाकी करंट अफेयर जो कि यूपी से मान लीजिए Environment से रिलेटेड क्वेश्चन, जैसे आपने देखा है कि आ, कौन सा रामसर साइट जो यूपी में नहीं है, तो ऐसे क्वेश्चन आपके वहां से हो जाएंगे और बाकी आपके जो भी Environment से रिलेटेड करंट अफेयर रहेंगे वो वहां से कंप्लीट हो जाएंगे। तो ये आपका हो गया करंट का रिसोर्स। इसके बाद स्टैटिक में सिर्फ आप एक रिसोर्स पढ़ेंगे, वो है घटना चक्र। आपको सिर्फ घटना चक्र पढ़नी, उसके अलावा और कुछ नहीं पढ़ना है। और शंकर आईएएस का ना, शंकर आईएएस का दो चैप्टर पढ़ना है। मैं वो चैप्टर को आपको दिखा दूंगा इंडेक्स का, वो दो चैप्टर बस पहला दो चैप्टर पढ़ना है, उसके अलावा शंकर आईएएस का कोई चैप्टर नहीं पढ़ना है। पहला दो चैप्टर आपको इकोलॉजी और इकोसिस्टम का चैप्टर है, वो आप शंकर आईएएस से कर लेंगे। उसके बाद आप घटना चक्र से अपना Environment करेंगे। तो यहाँ पे आपका करंट और स्टैटिक का दोनों रिसोर्स मैंने बता दिया है। और घटना चक्र जब भी आप पढ़ेंगे तो आप कोशिश करेंगे घटना चक्र पढ़ने के बाद उसका नोट्स बना लें। देखिए अगर आप नोट्स नहीं बनाएंगे तो I guarantee you कि, कि कोई फायदा नहीं होगा आपका घटना चक्र पढ़ने का। तो घटना चक्र पढ़ने के बाद नोट्स कंपलसरी है बनाना, उसके बाद करंट का जो रिसोर्स मैंने बताया वहां से करंट पढ़ लेंगे। तो ये चीज आप करेंगे तो आपका Environment जो है बहुत होलिस्टिकली प्रिपेयर हो जाएगा। और अगर अट्ठारह क्वेश्चन आएंगे तो एटलीस्ट आपका तेरह से चौदह क्वेश्चन यहां से निकल आएगा। और बहुत लोग पूछेंगे कि घटना चक्र के नोट्स कैसे बनाने हैं, तो आप यहाँ देख सकते हैं मैंने SCIENCE की वन लाइनर के नोट्स बनाए थे ना, तो आप ये देख सकते हो कि इसी टाइप के आपको नोट्स बनाने हैं। एक एक लाइन लिखना है बस, ताकि रिवीजन में ना बहुत टाइम ना लगे। आपने एक बार घटना चक्र देख लिया, उसका एमसीक्यू लगा लिया, उसके बाद आप एक एक लाइन पे नोट्स बनाइए, ताकि आप जब रिवाइज करने बैठे तो आप आराम से एक दो दिन में चीजों को रिवाइज कर लें। नहीं तो घटना चक्र इतनी मोटी बुक हो जाती है कि आप लास्ट मोमेंट में रिवाइज नहीं कर सकते हैं। और मैं पूरी कोशिश करूंगा कि इस महीने के लास्ट तक आपको Environment की भी वन लाइनर प्रोवाइड करा दूं, जैसे मैंने आपको SCIENCE की प्रोवाइड कराई है और लोगों को वो बहुत पसंद भी आई है, तो इसलिए मैं कोशिश करूंगा कि आपको Environment की भी प्रोवाइड कर दूं। साथ ही POLITY, Modern History और GEOGRAPHY पे भी काम चल रहा है, तो वो भी आपको जल्द प्रोवाइड कर दी जाएगी। तो एक बार अगर सर मैं वन लाइनर आपको प्रोवाइड करा देता हूं, उसके बाद आपको घटना चक्र पढ़ने की जरूरत नहीं होगी, आप वन लाइनर पे आराम से रिलाई कर सकते हैं और घटना चक्र स्किप कर सकते हैं, नो इश्यूज।
और देखिए जो मेरी वन लाइनर होगी ना वो इंग्लिश में होगी। इंग्लिश में उसको इसलिए बना रहा हूँ, उसका सबसे बड़ा रीजन ये है कि इंग्लिश में कोई रिसोर्स अवेलेबल नहीं है जो कि घटना चक्र का ऑल्टरनेटिव हो। जैसे आपको हिंदी में जीएस पॉइंटर मिल जाएगा, मैं अभी आपको रिसोर्स का फोटो दिखा दूंगा तो आपको पता चल जाएगा कि जीएस पॉइंटर आप कौन सी बुक होती है। तो आपको घटना चक्र की जो ऑल्टरनेटिव है ना तो वो जीएस पॉइंटर आपको मिल जाएंगे। जीएस पॉइंटर में आपको घटना चक्र के जो एमसीक्यूज है ना उसी का एक्सप्लेनेशन एक एक लाइन में, तो आप एक बार घटना चक्र पढ़ के आराम से जीएस पॉइंटर पढ़ सकते हैं। लेकिन ऐसा ही ऑल्टरनेटिव इंग्लिश में अवेलेबल नहीं है, इसलिए मेरे वन लाइनर के नोट्स इंग्लिश में आते हैं। तो जो हिंदी मीडियम के छात्र हैं वो आराम से जीएस पॉइंटर को यूज कर सकते हैं, उनको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी उससे। मैं आपको रिसोर्सेज का फोटो दिखा देता हूँ। जैसा ये देख सकते हैं आप, घटना चक्र है, जो हिंदी में आती है वो है पूर्वावलोकन, जो इंग्लिश में आती है वो है प्रीव्यू। तो ये घटना चक्र की आपकी किताब हो गई, ये शंकर आईएएस की किताब हो गई। आपको पूरी किताब लेने की कोई जरूरत नहीं है। इसके स्टार्टिंग के दो चैप्टर हैं, यहाँ मैंने इंडेक्स लगा दिया है। ये आपका इकोलॉजी का चैप्टर है, ये आपका इकोसिस्टम का चैप्टर है। सिर्फ ये दो चैप्टर पढ़ने हैं आपको शंकर आईएएस से, इसके अलावा बाकी कोई चैप्टर नहीं पढ़ना है। और आपको ये ऑनलाइन कहीं भी मिल जाएगी, आप एक बार सर्च करेंगे तो आपको ऑनलाइन ये अवेलेबल हो जाएगी। उसमें आप पहला दो चैप्टर इजिली पढ़ लेंगे या प्रिंट आउट निकाल लीजिएगा। इसके बाद ये है जीएस पॉइंटर। बहुत लोग जीएस पॉइंटर की पिक बोल रहे थे, तो ये जीएस पॉइंटर है, तो इसमें सारे सब्जेक्ट हैं। तो जो हिंदी माध्यम के छात्र हैं वो जीएस पॉइंटर यूज कर सकते हैं अपना घटना चक्र पढ़ने के बाद, और जो इंग्लिश मीडियम के छात्र हैं वो घटना चक्र पढ़ने के बाद या तो मेरी वन लाइनर पढ़ सकते हैं जो मैं आगे लाऊंगा, या तो वो खुद का नोट्स बना सकते हैं। तो I hope sources को लेकर आपको क्लियर हो गया होगा कि आपको क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना। स्टिल कोई कंफ्यूजन हो तो आप कमेंट में पूछिए, मैं उसका रिप्लाई करूंगा। इसके बाद चौथा टॉपिक यह है कि important area to focus on. कौन कौन से इंपॉर्टेंट एरिया है जो कि Environment और इकोलॉजी में आपको फोकस करने चाहिए पढ़ते वक्त, हम उसकी बात यहाँ कर लेते हैं। तो यहाँ हमारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की लिस्ट है। तो आपका पहला है इकोसिस्टम एंड इकोलॉजी। इस पर्टिकुलर चैप्टर से आपको कुछ टॉपिक्स पढ़ने हैं, जैसे हो गया आपका बायोम हो गया, नीश हो गया, फूड चेन हो गया, फूड वेब हो गया आपका, इकोलॉजिकल पिरामिड हो गया, एनर्जी फ्लो हो गया। तो इस टाइप के टॉपिक आपको उस चैप्टर से पढ़ने हैं जो कि पिछले वर्षों में पूछे गए हैं काफी क्वेश्चन यहाँ से। और बाकी जो मैं इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की लिस्ट है ना, मैं अपने Telegram पे भी डाल दूंगा बाद में, हिंदी इंग्लिश दोनों में डाल दूंगा, ताकि जो हिंदी मीडियम के छात्र हैं उनको पता चल जाए कि कौन कौन से टॉपिक कहाँ से पढ़ने हैं। इसका दूसरा टॉपिक है आपका green house effect and ozone layer. इसमें से भी बहुत क्वेश्चन आया, आपको बेसिकली देखना होगा ग्रीन हाउस गैसेस कौन कौन से हैं, ओजोन लेयर डिप्लीशन कहाँ से होता है, कौन से गैसेस होता है, यहाँ पे वो देखना है। थर्ड है आपका wild life sanctuary, national park और रामसर साइट जो कि न्यूज में है और जो कि फेमस है, आपको यहाँ वो देखने हैं। चौथा है आपका एक्ट्स एंड प्रोजेक्ट डेट्स, मतलब जैसे आपका वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट हो गया तो कौन से डेट में आया था, वो 1972 में आया था। प्रोजेक्ट टाइगर हो गया कौन से ईयर में आया था, प्रोजेक्ट एलिफेंट हो गया कौन से ईयर में आया था, फॉरेस्ट राइट एक्ट हो गया वो कौन से ईयर में आया था, बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी एक्ट कौन से ईयर में आया था, नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी कौन से ईयर में आया था। तो ये जो इंपॉर्टेंट एक्ट्स हो गए ना, आपको इनका ईयर देखना है, क्योंकि ईयर बहुत बार पूछा गया और मैक्सिमम चांसेस है कि अगले साल भी पूछा जाएगा, तो आपको वो चीज ध्यान से देख लेनी है। इसके बाद फिफ्थ है आपका समिट एंड कॉन्फ्रेंसेस। जैसा कि मैंने आपको एग्जांपल दिखाया कि सीओपी 21 कहाँ पे हुआ ये पूछा गया था। इसी तरह कोई हिस्टोरिकल इंटरनेशनल कन्वेंशन हो गया उसकी डेट पूछे जा सकते हैं। फॉर एग्जांपल पिछले वर्षों में पूछा गया था United Nation Conference on Environment and Development कब हुआ था। तो इस टाइप की चीजें पूछी जाती है, इनके थीम क्या थे वो पूछे जाते हैं, तो ये सब चीजें आप देख लेंगे। छठवां आपका हो गया पॉल्यूशन, काफी इंपॉर्टेंट है और हर साल क्वेश्चन आते हैं, तो आपको इसको होलिस्टिकली प्रिपेयर करना है। इसका सातवां आपका है डेज एंड थीम, जैसे अर्थ डे हो गया, अर्थ आवर हो गया, तो कौन से दिन मनाया जाता है, इसका थीम क्या है, इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और लास्ट आपका हो गया एंडेंजर्ड एंड इंपॉर्टेंट स्पीसीज, जो कि न्यूज में है वो स्पीसीज पूछे जाते हैं, या फिर जो एंडेंजर्ड या इंपॉर्टेंट है, फॉर एग्जांपल आपको डॉल्फिन हो गया, एलिफेंट हो गया, टाइगर हो गया, लेपर्ड हो गया, चीता हो गया, तो इनका जो स्टेटस क्या है वो पूछा जाएगा। तो इस पर्टिकुलर टॉपिक का pdf मैंने अपने Telegram CHANNEL पे अपलोड किया है, आप वहां से जाकर उस pdf को डाउनलोड कर लीजिए और सिर्फ उस pdf को पढ़िएगा, उसमें आपको यह इसमें सारी चीजें मिल जाएंगी जो कि इंपॉर्टेंट स्पीसीज का लिस्ट है, उनका स्टेटस क्या है, वो सब चीजें मिल जाएंगी। और प्लस अगर कोई करंट में होगा तो आप करंट अफेयर्स उसको कवर कर लीजिएगा। इसके साथ देखें तो एक और टॉपिक आता है जो कि इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजीज पूछता है। यहाँ पे जैसे आपको पूछ लेगा कि इकोलॉजिकल ट्रांजिशन क्या होता है, ठीक है, इकोलॉजिकल ट्रांजिशन, इकोटोन्स क्या होते हैं, इसी तरह और भी इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजीज है, इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं जो Environment के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है, वो आपको मिल जाएंगे। कहाँ मिल जाएंगे? आपको घटना चक्र में मिल जाएंगे। जब आप घटना चक्र पढ़ोगे तो उसमें बहुत से टर्म्स आपको मिलेंगे जो कि पिछले वर्ष में पूछे गए हैं, तो आप उनको तैयार कर लीजिएगा, क्वेश्चन मोर और लेस वहां से निकल जाते हैं। तो दोस्तों I hope आपको इस वीडियो से कुछ हेल्प मिली होगी। Environment को मैंने होलिस्टिकली कैसे प्रिपेयर करें और कितने कम समय में प्रिपेयर करें, इस वीडियो में आपको वही बताने की कोशिश की है। अगर मैंने इस वीडियो में जो बताया आप उस हिसाब से पढ़ोगे ना तो आराम से एक हफ्ते से कम में भी आपका Environment पूरा तैयार हो जाएगा, क्योंकि बहुत ज्यादा बड़े बड़े चैप्टर्स नहीं है, जो भी चैप्टर्स आते हैं वो छोटे चैप्टर्स हैं और बहुत ही बेसिक चीजें हैं, तो आप आराम से छह से सात दिन में Environment कंप्लीट कर दोगे। बाकी हिंदी मीडियम के लिए मैंने बता ही दिया है कि हिंदी मीडियम वाले जीएस पॉइंटर यूज कर लीजिए और इंग्लिश मीडियम वाले या तो अपना नोट्स बना लें या तो मैं SCIENCE की तरह Environment के भी वन लाइनर लाऊंगा तो आप वहां से उसको देख सकते हैं। तो दोस्तों आप इसी तरह मेहनत करते रहिए। कोई और डाउट हो तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you and God bless you all.